महम्मद का जयाद नहीं मेरी जिन्दगी एक हम उधास है बहुत ज़्यादा मायूस है आपकी गल्फनेट आपको छोड़के चली गई है और आपके पास खुश रहने का कोई तरीका नहीं है तो आपका दोस्त और आपका होश आपके लिए लेकिया आया बहुत ही कमाल का वीडियो इस वीडियो में आप देखेंगे कैसे आपके नभी ने मुहमत साहब ने अपने हिम्मू बोले बेटे की बीवी को हतिया लिया ओ भी ये कहके कि ये अल्ला का क्या कहते है यार उसको मतलब अल्ला का फर्मान है और ये कहके उसने अपने बेटे की बीवी को ही अपना लिया आईसा भी होता है यार कमाल का वीडियो देखिए और वीडियो को शेर कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए चैनल को स्थ्क्राइब कीजिए और कमेंट करके बताएए कि आपको ये वीडियो कैसा लगा बहुत ही कमाल का बीडियो है भाई लोग बहुत ही कमाल का मुहम्मद का जैद बिन मुहम्मद नामक एक गोद लिया हुआ बेटा था वो जैद का निकाह करना चाहता था मैं सोचता हूँ कि वो तुम्हारे लिए एक बहतरीन बीबी होगी चलो उसके घर चलते है जैनप मैं चाहता हूँ कि तुम जैद से निकाह करो क्या ये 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 तो आपका गुलाम हुआ करता था मुझे लगा कि आप अपना पैगाम लाए हैं नहीं कताई नहीं मैं इससे निकाह नहीं करना चाहती ये एक गुलाम था और मेरी सामाजिक हैसियत इससे कहीं उंची है तुम्हें जैद से निकाह करना ही होगा ओ रसूल अल्ला क्या आप मुझे सच में बताना चाहते हैं कि मैं क्या करूँ यदि मैंने तुम्हारे लिए पहले से कुछ तै कर लिया है तो तुम्हें इसे मानना ही है न किसी इमान वाले पूरुष और न किसी इमान वाली स्त्री को ये अधिकार है कि जब अल्ला और उसका रसूल किसी मामले का फैसला कर दे तो फिर उन्हें अपने मामले में कोई अधिकार शेश रहे जो कोई अल्ला और उसके रसूल की अवग्या करे तो वो खुली गुमराही में बढ़ गया ठीक है मैं जैद से निकाह करूँगी मुहम्मद ने तब जैद और जैनब की शादी समारों का आयोजन किया एक दिन मुहम्मद जैद को मिलने उसके घर पर गए जैद क्या तुम घर पर हो लेकिन जैद घर पर नहीं था तब ही हवा ने परदे को उड़ा कर एक और कर दिया नभी मुहम्मद ने जैनब को अपने कक्ष में नगनग खड़े देखा माशा अल्ला ओह रसूल अल्ला जैनब ने जल्दी जल्दी अपने कपड़े पहने तब वो मुहम्मद से मिलने बाहर आई ए अल्ला के नभी अंदर आईए आप तो मेरे माता और पिता की तरह हैं एहम दुलिला जो लोगों के दिलों को बदल देता है अल्तब्री का इतिहास वोल्यूम आठ प्रिष्ट चार स्पष्ट करता है कि मुहम्मद ने अपनी पुत्रवधू को नगन देखा जैनब अपने कक्ष में निर्वस्त्र थी और उसकी तारीफ नभी के दिल में प्रवेश कर गई अपनी नगन पुत्रवधू को देखकर नभी को उससे प्यार हो गया कुरान सूरा अल अहजाब आयत 36 की तफसीर अल जलाल एन के अनुसार ऐसे मौके पर उस नभी ने उसको देखा और उसके लिए प्यार को महसूस किया जब जैद वापिस घर आया तो जैनब ने नभी मुहम्मद के आने के बारे में बताया अपके पिता यहां आय थे जब आप घर पर नहीं थे इसके बदले वे मुझसे मिले ओ तो तब क्या हुआ कुछ नहीं हुआ जब उनको पता चला कि आप यहां नहीं है वे चले गए अच्छा ओ जाने से पहले उन्होंने कहा एहम दुलिला जो लोगों के दिलों को बदल देता है इसका क्या मतलब है मुझे नहीं पता जैद नभी मुहम्मद के साथ बच्पन से रहा था और निश्चित तोर पर अपने पिता के व्यक्तित्वर और चरित्र के बारे में बहुत अच्छी तरह से जानता था मुहम्मद के लिए अपनी पुत्रवधू के प्रती अपनी भावनाओं को छुपाना काफी मुश्किल था जब जैद को अपने मुहबोले पिता का उसकी पत्नी के प्रती बरताव का पता चला तो उसको यह जानकर काफी बुरा लगा इनको देखो मैं कह सकता हूँ कि इनके बीच में कुछ चल रहा है जैद के लिए हालात खराब होने लगे जब अल्लाह ने उसे दंड दिया जब भी वो अपनी पत्नी से संबंद बनाने की कोशिश करता आउच इसमें दर्ध होता है मेरे गुपतांग में बहुत बुरी तरह से सूजन आ गई है इसमें दर्ध होता है जब भी मैंने अपनी पत्नी से संबंद बनाने की कोशिश की मेरे गुपतांग में सूजन आ गई मैं एक शोहर के तोर पर नाकाम रहा और मुझे दर्ध हो रहा था भाई मुझे लगता है कि अल्लाह ने तुम्हारे साथ यह किया उसने तुम्हारे अब्बू के लिए जैनब को बचाने की कोशिश की अल्लाह ने मेरे शोहर जैद बिन मुहम्मद के साथ यह किया जैद के शिशिन में सूजन आने लगी ताकि वो मुझसे संभोग न कर सके जैद ने अपने मुहबोले पिता मुहम्मद से मिलने का निश्चे किया रसूल अल्लाह शायद जैनब ने आपके अर्मानों को हवा दे दी है इसलिए मैं उसे छोड़ दूँगा क्या समस्या है? क्या उसकी किसी बात ने तुम्हें परिशान किया है? नहीं, खुदा कसम, उसने ऐसा कुछ नहीं किया जिससे मैं परिशान हो अपनी बीबी अपने पास रखो, उससे अलग मत हो और अल्लाह से डरो लेकिन हकीकत में मुहम्मद ने जैनब के प्रती अपनी इच्छाओं को दबा कर रखा हुआ था ओ, मैं नहीं भूल सकता कि उस दिन वो अपने कक्ष में कितनी हसीन लग रही थी मुझे डर है कि कहीं लोग इस ओर ध्यान न देने लगें ओ, रुको, रुको, अल्लाह ने मुझे एक संदेशा भेजा है कुरान, सूरा आला हजाब, आयत 37 याद करो, ए नबी, जबकि तुम उस व्यक्ती से कह रहे थे जिस पर अलाह ने अनुकमपा की, और तुमने भी जिस पर अनुकमपा की कि अपनी पत्नी को अपने पास रोके रखो और अलाह का डर रखो और तुम अपने जी में उस बात को छुपा रहे हो जिसको अल्लाह प्रकट करने वाला है उसके बाद मुहम्मद ने जैद को फिर नहीं रोका मैं जैनब को तलाग दे दूँगा ताकि आप उससे निकाह कर सको जैसी तुम्हारी इच्छा लेकिन ऐसा लगता है कि नभी के खूद के नैतिक माबदन थे लोगों ने मुहम्मद के जैनब से निकाह करने की योजना के बारे में गुफ्तगू करना शुरू कर दिया ऐसा कैसे वो अपनी पुत्र वधू से निकाह कर सकता है ऐसा क्यों है कि कुछ और करने से ज्यादा अल्ला मुहम्मद की योन इच्छाओ को पूरा करने में चिंतित रहता है अल्ला ने मुझे जैनब से निकाह करने की इजाज़त दी है क्योंकि जैद मेरा सगा बिटा नहीं है अतहर जब जैद को उसकी कोई जरूरत नहीं रह गई थी हमने उसका निकाह तुम्हारे साथ कर दिया ताकि इमान वालों को अपने मुह बोले बेटों की बीबियों से संबंद बनाने में कोई असहच्ता न हो जबकि उन्हें उनकी कोई जरूरत न रह जाए और हमेशा अल्ला का ही हुक्म बजाया जाता है अभा मनातों को गोद नहीं ले सकते यह बताने के लिए कि जैद उसका सगा बेटा नहीं है और उसके लिए अपनी पुत्रवधू से निकाह जायज है वाह बहाना तो अपराद से भी बत्तर है कौन होगा जो नभी की नेतिक मिसाल का अनुसरन करना चाहेगा अपनी पुत्रवधू के प्रती गलत इच्छाओं को पन अपने देना क्या हम अपने बच्चों के लिए सखीना, मावादा और रामा निकाह नहीं चाहते यहां रसूल उल्लाह के कई विशेश अधिकारों में से एक है आपके लिए नहीं वलकी केवल नभी के लिए अगर पैगंबर मुहमद एक और द्रिश्टिपात करता है और उसे पाने की चाह रखता है तो उसके पती के लिए उसे तलाग देना जरूरी है ताकि वह उसे निकाह कर सके यह अल्लाह की ओर से उसका अधिकार है मुहमद और जैनब के लिए एक शादी समारों का आयोजन किया गया सिवाए जैद के हर कोई खुश था मैंने अपनी प्यारी बीबी को खो दिया इससे ज्यादा और क्या होगा कि मैं अब नभी का गोदलिया बेटा नहीं हूँ पहले लोग मुझे जैद बिन मुहमद बुलाते थे लेकिन अब वे मुझे जैद बिन हर्था बुलाते है इस तरह के हालात में तो मैं खुश नहीं हो सकता देर रात तक महमान नभी मुहमद के घर को छोड़ कर जाना नहीं चाह रहे थे नभी ने कमरे से बाहर निकल कर यह इशारा किया कि महमानों के जाने का वक्त हो गया है कुछ समय बाद अधिकांच लोग मुहमद के घर से चले गए लेकिन तीन लोग अभी भी रह गए क्या वे नहीं जानते कि हम अकेले रहना चाहते है नभी ने उन्हें अपनी नाखुशी जाहर की देखो यार, उसने यह जाहर करने की कोशिश की है कि हमें जाना चाहिए क्या वो हम से सीधे नहीं बोल सकता शायद महमानों से छुटकारा पाने के लिए उसे अल्ला की मदद चाहिए अंत में मुझे क्या करना होगा उन्हें जाने के लिए कहना होगा लोगों में कोई तमीज नहीं है ये रही आयत ऐसे महमानों से छुटकारा पाने के लिए जो बहुत देर तक तुम्हारे घर में रुके रहते हैं कुरान सूरा अलहजाब आयत तिरपन ए इमान लाने वालो नभी के घरों में प्रवेश न करो सिवाए इसके कि कभी तुम्हें खाने पर आने की अनुमती दी जाए वो भी इस तरह कि उसकी तैयारी की प्रतीक्षा में न रहो अलबत्ता जब तुम्हें बुलाया जाए तो अंदर जाओ और जब तुम खा चुको तो उठकर चले जाओ बातों में लगे न रहो निश्चे ही तुम्हारी ये हरकत नभी को तकलीफ देती है किन्तु उन्हें तुमसे लज्जा आती है किन्तु अल्ला सची बात कहने से लज्जा नहीं करता क्या उसमें दिल नहीं है जो उसने जैट के गोद लेने को ही रद कर दिया हमारी संस्कृती में जब हम एक बार किसी बच्चे को गोद ले लेते हैं तो वो व्यक्ति जिंद्गी भर के लिए हमारे परिवार का सदसे बन जाता है मुहम्मद ने जैट के साथ किये गए अपमान के बारे में मुझे कुछ करना होगा जैट ने तीन हजार मुस्लिम फॉजियों का नित्रित्व करते हुए बसरा की ओर कुछ किया मुस्लिम फॉज के अन्ने दो कमांडर थे जफर इबन अबू तालेब और अब्दुल्ला इबन रावा तुम्हारे गुपतांग में अभी भी सूजन है क्या? बदबास मत कर जैट ने त्रित्व करते हुए अपनी फॉज को मदीना से बसरा ले गया जो की शाम या सीरिया भू भाग में थी रैजेंटाइन फॉजों ने मुताह नामक गाव में उनका सामना किया ओ ये तो पहले से ही हमारी ताक में बैठे हैं भागो भागो दोनों मुस्लिम कमांडर जफर इबन अभू सालिब और अब्दुल्ला इबन रावाह लडाई में मारे गए पहले मुहम्मद के हुकम से जैद कुरेश व्यापारियों पर हमला और लूपमार का काम किया करता था जो की आसान शिकार थे इस बार उसका सामना एक असल शक्तिशाली फॉच से हुआ था अंतता जैद मारा गया आएए नभी मुहम्मद और जैनब की प्रेम कहानी की तुलना किंग डेविड के साथ हुई घटना से करते हैं जो की बाइबल ड्वितिय सैमुल चैप्टर 11 और 12 में लिखी हुई है जिस प्रकार नभी मुहम्मद जैनब को पाने के लिए लालाय थे किंग डेविड भी बादशीबा के लिए जुनून शुदा था जो की एक उराय नामक इस्राइली सैनिक की बीबी थी किंग डेविड ने तब उराय को रास्ते से हटा दिया इसलिए अब तलवार तेरे घर से कभी दूर ना होगी फल्स्वरूप डेविड ने आसुओं से पश्चताप करते हुए प्रार्थना की जैप्टर एक यावन आयत एक से तीन तथा दस धे पर मेश्वर अपने अटल प्रेम के अनुसार मुझ पर दया कर यावे ने अन्य पुरुष की पत्नी के लिए यौन लोलुपत इच्छाओं की निंदा की मैथ्यू चैप्टर पाँच आयत 27 और 28 एक सोर से चैप्टर 20 आयत 17 अपने पढोसी की पत्नी का लालच न करना दूसरी और कुरान के खुदा अल्ला सुभान हुवत आला ने मुहम्मद को कभी दंडित नहीं किया भले ही वो कितना पाप पूर्ण कृत्य था अल्ला ने कुरान की विभिन आयतों के माध्यम से पैगंबर की बुरी इच्छाओं को पूरा करने के लिए उसके साथ सहयोग किया जो कि उसके खुद के बेटे और पुत्रवधू के घर को बर्बाद करने को जायस ठहराते हैं यदि मुहम्मद किसी शादी शुदा औरत के लिए लालायत होता तो उसके शौह के लिए यह लाजमी होता कि उसे मुहम्मद की खाते तलाग दे तबरी वोल्यूम 9 प्रिष्ट 134 मुहम्मद ने जैनब को हतिया लिया लेकिन अलाग को इस रिष्टे में कोई खराबी नजर नहीं आई और उसने शादी का हुकम दिया अलाग तो मर्दों के दिलों में जिना की लालसा को जाहिर करने का भी दावा करता है सही मुसलिम किताब नमबर 33 हदीथ नमबर 6422 अलाग ने जिना के उस हिस्से को तै कर दिया जिसमें एक मर्द लिप्थ होगा इससे कोई बच नहीं सकता मुहमद और जैनब के निकाह के कुछ समय बाद अलाग ने गोद लेने की प्रथा को पूरी तरह से खत्म कर दिया कुरान सूरा अल-अहजाब आयत 4 और 5 के अनुसार यह स्पष्ट है कि गोद लेने के नेक नैतिक कार्य को खत्म करने का कारण मुहमद को उसके सहाबा के इलजामात से बचाना है कुछ मुसल्मानों का तर्क है कि गोद ले बच्चे सगे बच्चे नहीं है इसलिए पैगंबर मुहमद अपने गोद ले बेटे की पत्नी से शादी कर सकते है यह एक कमजोर बहाना है क्योंकि कानूनी और नैतिक रूप से उसे तब भी एक सभ्य संसार में बेटा माना जाता था क्या मुहमद ने काबा के सामने कुरेश के लोगों के समक्ष कसम नहीं ली थी की जैद उसका अपना बेटा बन गया है कुरान सूरा अल-अहजाब आयत 21 में मुहमद ने बहतरी नकलाखी नमूना होने का दावा किया है क्या यहां कोई भी समझदार मुमिन है जो अपने ही बेटे की बीबी से शादी करने में पैगंबर के नमूने का अनुसरन करना चाहेगा